मैंने बारिश का पानी, खेत का पानी खेत में सौ प्रतिशत रोक के मैंने एक पानी का स्वावलंबन निर्माण किया। अब पानी का स्वावलंबन जो था उसने मेरे खेती की उत्पादकता तो बढ़ाई, लेकिन मैंने जो भूगर्भ का पानी खतरे के निशान तक पहुंचा दिया है, उस जल स्तर को खतरे के निशान से निकालकर एक जो नेचर का एक स्थिर होना चाहिए, स्थिरीकरण होना चाहिए जल स्तर का, वहां तक लाके पहुंचाने का भी काम किया। इस तरह से भूगर्भ की तापमान की समस्याएं भी मैंने पानी के स्वावलंबन में निकाली। जमीन का ऊपरी औद्योगिक प्रदूषण के तापमान को रोकने की दिशा में वृक्षों का सहारा लेकर किया, यानी वृक्षों से मैंने ऊपरी तापमान को रोका, पानी से जमीन के अंदरूनी के तापमान को रोका। जैसे जैसे हमारे जमीन का अंदर का पानी नीचे जा रहा है, जमीन के अंदरूनी तापमान में ये बढ़ोतरी हो रही है। इस तरह से जमीन का अंदर का तापमान भी हमारे लिए खतरे का संकेत है, ऊपरी तापमान भी। तो ये दोनों तापमान मैंने एक जमीन के स्वावलंबन से रोका, दूसरा पानी के स्वावलंबन से रोका। तो बारिश में मैंने ये स्वावलंबन की भूमिका मैं कैसे कहता हूं कि मैं पानी के मामले में स्वावलंबन हूं, पानी के मामले में स्वावलंबी हूं। तो ये स्वावलंबन जांचने के लिए किसी भी चीज का एक वैज्ञानिक दृष्टिकोण होना चाहिए। ये मुझे सतत उसका एक अंदेशा रहता है कि मैंने इसा, इसका वैज्ञानिक पहलू ढूंढना चाहिए कि ये सही है क्या। ये जांचने के लिए फिर मैंने दो हज़ार तीन दो हज़ार चार वर्ष इस वर्ष में एक डेटा बनाया कि जांचे तो सही, हम जमीन से पानी खींच तो रहे हैं बहुत तादाद में, अगर ऊपर से गिरने वाले पानी की तादाद से हम ज्यादा अगर जमीन के अंदर से खींचते हैं तो हम स्वावलंबी नहीं, अभी भी हम जमीन का अंदर का पानी का शोषण कर रहे हैं। तो ये जांचने के लिए दो हज़ार तीन दो हज़ार चार इस वर्ष में एक जो डेटा बनाया वो इस प्रकार है। बारिश में वो डेटा मैंने बारह हेक्टेयर का बनाया। बारिश में एक सेंटीमीटर पानी जब ऊपर से गिरता है बारिश में, बारिश का पानी, तो उसका आकलन होता है मोजमाप एक लाख लीटर। एक हेक्टेयर में एक सेंटीमीटर बारिश गिरा तो उसका आकलन हुआ एक लाख लीटर। आ, मैंने जिस वर्ष डेटा बनाया उस वर्ष सौ सेंटीमीटर बारिश मेरे खेत में हुई थी। वैसे भी हमारे यहाँ की एवरेज बारिश होती है नब्बे से सौ सेंटीमीटर, प्राय चार वर्षों से पांच वर्षों से लगातार सौ सेंटीमीटर के ऊपर ही बारिश हो रही है, लेकिन उस वर्ष सौ सेंटीमीटर बारिश हुई तो सौ सेंटीमीटर के मायने सौ लाख लीटर पानी मेरे खेत में एक हेक्टेयर में एक बारिश में गिरा। अब सौ सेंटीमीटर बारिश पानी जो था उसका आकलन हुआ एक सौ लाख लीटर, यानी एक करोड़ लीटर पानी मेरे यहाँ एक हेक्टेयर जमीन पे गिरा। बारह हेक्टेयर का डेटा बनाया मैंने, बारह हेक्टेयर में बारह करोड़ लीटर पानी जमीन के ऊपर गिरा।
नेचर का भाग है कि उसमें से जो जमीन पे गिरता है उसमें बीस प्रतिशत पानी बाष्पीभवन हो जाता है। तो बीस प्रतिशत पानी बाष्पीभवन को मैंने तीस प्रतिशत आकलन किया, क्योंकि मेरा स्वावलंबन सही रहना चाहिए, इसलिए मैंने उसे बाष्पीभवन में तीस प्रतिशत मापा। तीस प्रतिशत मैंने बारह करोड़ में से निकाल दिया तो उसका फिगर था आठ करोड़ चालीस लाख लीटर पानी। ये पानी मैंने सौ प्रतिशत खेत का पानी खेत में रोका। तो ये रोकने के लिए मैंने जो सहायता ली जीवों के माध्यम से, मैंने एक हेक्टेयर में पचास हजार लीटर पानी, एक सेंटीमीटर बारिश होती है जब जीव जमीन के अंदर डालते हैं, इसका अभ्यास किया मैंने। तो पचास हजार लीटर पानी जीवों ने मूल स्थान पर ही जमीन के अंदर डाल दिया। फिर बाद में जो पचास प्रतिशत पानी था उसमें का बीस तीस प्रतिशत बाष्पीभवन में निकला, लेकिन बीस प्रतिशत पानी, वो पानी मैंने कंटूर प्रणाली खेती में विकसित की, यानी फसलों की बुआई समान लाइन में करके, जो जीरो लेवल बोलते हैं उस जीरो लेवल पे फसलों की बुआई प्रारंभ की। तो वो कंटूर प्रणाली से मैंने बीस प्रतिशत पानी रोकने का प्रयास किया, लेकिन कभी कभी बहुत तेज बारिश आती है, जब वो कंटूर प्रणाली में से भी पानी बह के जाता है तो उस उस पानी को मैंने एक हेक्टेयर के पीछे ही एक गड्ढा खोद दिया। वो गड्ढे की साइज रखी बीस फुट लंबा, दस फुट चौड़ा और दस फुट गहरा। इस तरह से वो गड्ढा मैंने खोदा, उस गड्ढे में जाके सौ प्रतिशत पानी वो रुक गया। पहले जीवों ने रोका, फिर कंटूर प्रणाली से मैंने पानी में रुकावट पैदा की, वहां से भी बहा तो मैंने एक हेक्टेयर के पीछे एक गड्ढे का निर्माण किया और उस गड्ढे में जाके वो पानी सौ प्रतिशत रुक जाता है। कितनी भी तेज बारिश हो तो मेरे खेती में से एक लीटर भी पानी बाहर बह के नहीं जाता। अब बाहर बह के नहीं गया तो ये पानी गया कहां? सब अंडरग्राउंड वाटर टेबल में कन्वर्ट हुआ। इस तरह से आठ करोड़ चालीस लाख लीटर पानी मैंने भूमि के अंदर डाल दिया। यहां तक तो ठीक है, मैंने इतना पानी डाल दिया, अगर इससे ज्यादा मैं उपयोग करता हूं तो मेरा स्वावलंबन नहीं है, मैं अभी भी भूगर्भ का शोषण करता हूं, क्योंकि मेरी खेती पूरी बारह महीने सिंचाई में रहती है। तो वो भूगर्भ का पानी कितना निकालते हैं इसका जानने के लिए इसका भी एक डेटा बनाया। मेरे यहाँ पांच हॉर्स पावर के दो इलेक्ट्रिक पंप काम करते हैं। एक पंप एक घंटे में कितना पानी निकालता है इसको मैंने पहले जाना, तो एक घंटे में मेरे यहाँ का पांच हॉर्स पावर का इलेक्ट्रिक पंप छत्तीस हजार लीटर पानी जमीन के अंदर से निकालता है। अब एक पंप ने एक घंटे में छत्तीस हजार लीटर पानी निकाला, तो कंटिन्यूटी में पूरे वर्ष ये कितने घंटे चलता है इसका मैंने अभ्यास किया। इसका जब अभ्यास किया तो मैंने पाया ये आठ सौ घंटे कंटिन्यूटी में काम करता है। ये आठ सौ घंटे ऐसे हुए कि बारिश के दिनों में सिंचाई होती नहीं, रात में सिंचाई होती नहीं, छुट्टियों के दिनों में सिंचाई होती नहीं, सन त्योहारों के दिनों में सिंचाई होती नहीं, तो इसका पूरा समय वर्ष भर में कंटिन्यूटी में चलने का समय आठ सौ घंटे। छत्तीस हजार को आठ सौ से गुना किया तो मैंने पाया वो फिगर दो करोड़ अट्ठासी लाख लीटर। दो करोड़ अट्ठासी लाख लीटर पानी एक पंप ने जमीन से निकाला। दो पंप कार्यरत है, दोनों को एकत्रित किया, एकत्रित किया तो उसकी जो संख्या थी वो पांच करोड़ छिहत्तर लाख लीटर भरी। मुझे समाधान हुआ कि मैं पानी के मामले में स्वावलंबी हूं। अब ये पानी के मामले में स्वावलंबन का बात ऐसी हुई कि एक तरफ मैं जमीन के अंदर आठ करोड़ चालीस लाख लीटर पानी भूगर्भ में डाल रहा हूं, फिर भूगर्भ से जो पानी निकाल रहा हूं वो पानी पांच करोड़ छिहत्तर लाख लीटर है। इस तरह से जमीन के अंदर से पांच करोड़ छिहत्तर लाख लीटर पानी मैंने निकाला। आठ करोड़ चालीस लाख लीटर में से पांच करोड़ छिहत्तर लाख लीटर पानी निकालने के बाद बचा हुआ पानी दो करोड़ चौसठ लाख लीटर पानी, ये मैं प्रति वर्ष भूगर्भ की अंदर की पानी की लेवल ऊंचा लाने का काम कर रहा हूं। इस तरह से मैं अंडरग्राउंड वाटर टेबल को मैंने ऊंचा लाने का भी काम किया, यानी मेरे खेती की सारी इरिगेशन व्यवस्थाओं को संभाल के भी जमीन के अंदरूनी तापमान को मैंने स्थिर करने का एक महत्वपूर्ण पहलू इसमें भी साध्य किया। इस तरह से मैं कहता हूं, कल हम पानी के सहायता से इस देश को शक्तिशाली बनाना है तो हमें Natural Farming का और पानी के उपयोग का ये तरीका निर्माण करेंगे हम, तो पूरे जगत में हम शक्तिशाली राष्ट्र होंगे पानी के मामले में। इस तरह से मैंने पानी का निर्माण किया। जब पानी का निर्माण किया तो मैं आपको ये दर्शाना चाहता हूं कि केमिकल खेती हमारे लिए बिल्कुल भी लाभदायक नहीं। इसका भी हमने एक डेटा बनाया कि उन्नीस सौ साठ में हमारे पास सिंचाई परियोजनाएं कितनी थी, हमारे पास विद्युत का उत्पाद कितना था। आ, साथ ही उन्नीस सौ साठ से हमने रासायनिक और जहर की खेती का प्रारंभ किया। धीमे धीमे सभी का विकास होते रहा, सिंचाई की परियोजनाओं का विकास होते रहा, बिजली का निर्माण बढ़ते गया, साथ ही रासायनिक खाद और जहर इनका उपयोग भी बढ़ते गया। अब इनका उपयोग लगातार बढ़ते जा रहा है। पानी आज हमारे पास वही है, कुछ पानी हम शहरी लोगों की आवश्यकताओं के लिए जरूर हम उसका उपयोग करने लगे, लेकिन नई सिंचाई योजनाएं भी हम तैयार करने लगे। तो पानी वही है, बिजली वही है, बिजली भी बढ़ रही है, लेकिन फिर भी अभी हम थोड़ी कटौती महसूस करते हैं तो थोड़ी कम हुई, लेकिन उसका उत्पाद पे उतना असर नहीं होगा। रासायनिक खाद भी वही है और जहर भी वही है, लेकिन हम इसका आखिरी बिंदु दो सौ बारह दशलक्ष टन यहां तक ही पहुंचे। इसके बाद में इसमें निरंतर घट आकर हमारा आज राष्ट्रीय उत्पाद जो है वो एक सौ सत्तासी दशलक्ष टन तक हम इसके इस स्तर तक हम आ पहुंचे हैं। यानी अब हम ऊंचाई की टोक से जाके हमारा उत्पाद नीचे आ रहा है। बिजली वही है, पानी वही है, रासायनिक खाद का उपयोग ज्यादा हो रहा है, लेकिन उत्पाद घट रहा है। यानी यही संकेत दे रहा है कि हम इन रासायनिक खाद से हमारे देश का अब उत्पाद बढ़ा नहीं सकते, इससे हमारे उत्पाद में निरंतर गिरावट आएगी, इसीलिए इसे तुरंत रोकना हमारे देश के लिए लाभदायी होगा। अब मैं मैंने जो अभ्यास किया उस अभ्यास के आधार पर मैं कहना चाहता हूं, मैंने उन्नीस सौ पिचहत्तर से जो खेती की प्रारंभ, उन्नीस सौ तिरासी में मैं बहुत एक उच्चांक पे था उत्पादों के, उन्नीस सौ नब्बे में बहुत नीचे आ गया उत्पाद मेरा। जब नीचे आया तो उन्नीस सौ तिरासी की बिजली मेरे पास थी, उन्नीस सौ तिरासी का ही पानी मेरे पास था, लेकिन खाद उन्नीस सौ तिरासी से भी खाद और जहर का उपयोग ज्यादा होने लगा था उन्नीस सौ नब्बे में, फिर भी उत्पाद घट गया। लेकिन मैंने जब छोड़ दी इस चीज को, रासायनिक खाद की खेती छोड़ दी, तो मैंने अब जो नए डेटा में देखता हूं, तो जब मैं देखता हूं मैंने जब रासायनिक खेती छोड़ी तो मेरे पूरे खेती का उत्पाद पचास टन इस स्तर पे आके रुक गया था। पचास टन का उत्पाद उन्नीस सौ चौरानवे में मेरे खेती का रुका। उन्नीस सौ चौरानवे के बाद धीमे धीमे मेरे खेती का उत्पाद बढ़ने लगा। चौरानवे के बाद वही बिजली है, वही पानी है, लेकिन अब उत्पाद धीमे धीमे बढ़ रहा है। पचास से पिचहत्तर टन हुआ, पिचहत्तर से डेढ़ सौ टन हुआ, डेढ़ सौ से तीन सौ हुआ, और ये स्थिति आ गई कि आज मेरे खेती का उत्पाद चार सौ टन के भी लक्ष्य को पार कर गया है बारह हेक्टेयर में। अब बारह हेक्टेयर में चार सौ टन इस उत्पाद को मैंने पा लिया। उस आधार पर मैं कहता हूं कि केमिकल फार्मिंग में भी एक समय मेरा उत्पाद का उच्चांक चार सौ टन ही था, लेकिन मैं उसमें नीचे आ गया पचास टन के स्तर पे, चार सौ टन से पचास पे आया। लेकिन Natural Farming में अब मैं पचास टन से धीमे धीमे बढ़कर फिर से चार सौ टन के लक्ष्य को पा लिया है।
जब चार सौ टन के ऊपर मैंने लक्ष्य को पा लिया है, इस आधार पे मैं कहता हूं कि पानी से ही हमारी खेती का विकास संभव है, न कि रासायनिक खाद और जहर से। इस तरह से मैं पानी के महत्व को समझ पाया और यही सोचता हूं कि पानी से ही हमारे राष्ट्र को हम शक्तिशाली बना सकेंगे। तो इस पानी के स्वावलंबन में इसीलिए मैं कहता हूं कि हर किसान के पा, पास पानी है, उसे स्वावलंबन की दिशा में इस तरह की खेती के प्रयास करने होंगे। इस तरह की खेती के जब वो प्रयास करेगा तो पानी कल उसके लिए भयानक संकट होगा, वो आज का पानी इस तरह की पद्धतियां उसके लिए वरदान साबित होगी। यानी कल पानी अगर आपके भूगर्भ में नहीं है, आपके सिंचाई परियोजनाओं में नहीं है, तो आपको पानी मोल लेना होगा। वो इतना खर्चा खर्चीला और इतना महंगा होगा कि आप उस पानी को खरीद नहीं पाओगे, यानी उस दशा में आप किसान नहीं रहोगे। तो फिर आपके लिए बहुराष्ट्रीय कंपनियां ही अनाज देगी आपको, वो अनाज आप खरीद नहीं पाओगे। यानी फिर एक बार फिर से भूखमरी की स्थितियां हम इस देश में ला देंगे। इसके पहले हमें जागरूक होना होगा। हम हर किसान के पास निसर्ग ने बहुत प्रचुर मात्रा में पानी दिया है, उसका नियोजन, उसकी प्रणालियां, खेती करने के तरीके, ये हमें बदलने होंगे। आज हम नेचर के सहारे ही प्रगति कर सकते हैं, नेचर के सहारे ही हम पानी के लक्ष्य को पा सकते हैं। एक हेक्टेयर में मैं कहता हूं, मैंने सत्तर लाख लीटर पानी एक वर्ष में जमा किया। आप पूरे समूचे देश का विकास करो तो भूगर्भ का इतना बड़ा तालाब हम पैदा कर चुके होंगे। इस प्रणाली से अगर हमने सिंचाई प्रणाली, अपनी खेती की प्रणाली निर्माण की, तो सारे संसार में भारत के जितना पानी नहीं होगा उतना पानी हर गांव-गांव में, हर देहात में होगा हमारे पास। इस तरह से भूगर्भ के के तालाब निर्माण करने की जरूरत है। जब मैंने इस पानी को रोक लिया तो मेरी सिंचाई की परियोजनाएं भी सुरक्षित हो गई, क्योंकि खेत की मिट्टी अब मेरी खेत में रुकने लगी। खेत की मिट्टी नहीं जा रही है तो ये मिट्टी परियोजनाओं में नहीं जाएगी। इस तरह से उन परियोजनाओं के पानी से हम बिजली का निर्माण करेंगे। जब भूगर्भ का पानी का लेवल एक सीमा के बाद अपनी सीमा से ज्यादा हो जाएगा तो नालों से नदियों में बहेगा। बारह महीने हमारी हर राज्य की नदियां बहते नजर आएगी। उन बहती हुई नदियों के पानी से हम बिजलियों का निर्माण करेंगे। इस तरह से हमें सर्वांगीण विकास इस Natural Farming के तहत हम करेंगे तो ही हमारे राष्ट्र का किसान सुखी होगा, हमारा राष्ट्र शक्तिशाली होगा। ये स्वावलंबन मैंने पानी का जब प्राप्त कर लिया तो मुझमें और अधिक शक्ति आ गई, क्योंकि मेरा खेत में पानी उन्नीस सौ नब्बे का जो जल स्तर था वो मई महीने में पंद्रह मिनट मेरा पांच हॉर्स पावर का पंप कार्यरत रहता था। पंद्रह मिनट में पानी टूट जाता था कुएं का।
वो ही पानी अब मई महीने में चार घंटे लगातार काम करता है, चार घंटे तक मशीन लगातार चलती है। इस तरह से पंद्रह मिनट का पानी मैंने जो प्रयास किए उस प्रयास के तहत वो चार घंटे चलने लगी। अब अगर मैं अकेला करता तो भी चार घंटे नहीं, मैंने आजू बाजू के किसानों को भी इस दिशा में कार्य करने लगाया। इस ढंग से उन किसानों का पानी और मेरे खेत का पानी, ये भूगर्भ का जलस्तर ऊंचा लाकर आज हमें पानी के विषय में स्वावलंबी बनाया और हमें शक्ति प्रदान की, एक आर्थिक दृष्टिकोण से, एक सर्वांगीण विकास के दृष्टिकोण से। इसके बाद मैंने तीसरा स्वावलंबन प्राप्त किया बीजों का। बीज अनादिकाल से हमारे मूलभूत अधिकार रहे हैं। हमारे अधिकार को छीनना ये क्रूर कर्म होगा। इसीलिए बीजों का हमारा मूलभूत अधिकार जब ही कायम होगा जब हम बीजों के स्वावलंबन को समझेंगे। जो भी प्रकृति ने अच्छे बीजों का निर्माण किया है, जो बीज हम स्वयं हमारे उपयोग में ला सकते हैं, धीमे धीमे उन बीजों का संग्रह करना होगा। इस तरह से मैंने धीमे धीमे कई बीजों के संग्रह किए। तो अब जितने बीजों का संग्रह किया है उतने ही बीजों की मैं खेती करता हूं, बाहर से बाजार से लाकर खेती नहीं करता। इस तरह से मैंने बीजों का स्वावलंबन प्राप्त करने में भी एक महत्वपूर्ण कदम जो उठाया, उससे अब मेरे खेती के सारे खर्च निकल गए। अब मुझे कोई खाद बाहर से नहीं लानी पड़ती, कोई कीट नियंत्रण बाहर बाहर से कीट नियंत्रण के लिए कोई दवा बाहर से नहीं लाना पड़ता, कोई भी प्रकार के बीज बाहर से, यानी अब मुझे ना तो बैंक से कर्ज लेने की जरूरत है, ना ही मुझे किसी साहूकार से कर्ज लेने की जरूरत है। सारा मेरा स्वावलंबन का काम हो चुका है। इस तरह से बीजों के स्वावलंबन के तहत मैंने जब पदार्पण किया तो धीमे धीमे नेचर ने मुझे फसल चक्र का भी एक तरीका बताया। तो वहां मैंने नेचर को मैंने अपना गुरु माना कि मेरा गुरु अगर कोई है तो वो नेचर ही है, क्योंकि ये मुझे धीमे धीमे ज्ञान दे रहा है। तो ये तीन स्वावलंबन के बाद चौथा जो काम किया मैंने सफलता की सीढ़ियों में, वो काम था फसल चक्र। खेती में हम ऐसी फसलें लें कि उस फसल से हमारी जमीन की उर्वरकता कम तो ना हो अपितु बढ़े। इस तरह के फसल चक्र निर्माण किए। मैंने जमीन को मां समझी। जब मां समझी जमीन को तो मां मैं तुझे पहले दूंगा भोजन, फिर तू मुझे देगी। ये इस तथ्य को स्वीकार कर मैंने उस भूमि का सदैव ख्याल रखा और उस भूमि में ज्यादा से ज्यादा मिले मिले यानी उसका जो भोजन है, फसलों के अवशेष, उसमें निकलने वाली घास, उसे भोजन के रूप में फिर से देने लगा। तो उसके जो बच्चे हैं, जीव हैं, वो सारे जीवित रहने लगे। तो उसके लिए मैंने एक विशिष्ट फसल चक्र तैयार किए कि उस फसल चक्र के तहत जमीन को हम और अधिक उपजाऊ भी बनाते हैं, यानी फसल भी लेते हैं और जमीन को उपजाऊ भी बनाते हैं। तो उस फसल चक्र के तहत।